ओ भाईसाब क्या यार दाद़जी की समाने की किताब पढ़ रहे हो यह सब चोड़ो और यह सुनो एक मिनट एक मिनट वैसे आप लोग जाका रहे हैं मॉंबई तु जूनागर जूनागर का वीजा है आप लोगों के पास वीजा कौन सी दुने में जी रहे हो ब्रो सुन ब्रो, इंडिया में अंदर अंदर घुमने के लिए कोई विजा की जरूत नहीं होती जुरुरत पड़ती है वैसे आप लोग कोई लीगल इमिगरेंट्स तो नहीं हो पासपर्ट दिखाओ आप ते परना पॉलिस को बुलाँ पॉलिस ओ रुगजा, बादवी तेरा पासपर्ट की तर है सर्दार पटेल जी, ये नहीं होते न तो आज इंडिया छोटे-छोटे 562 देशों में बटा होता और हर देश में जाने के लिए आपको वीजा लगवाना पड़ता कैसे? जब भारत आजाद हुआ था न तो 562 प्रिंसली स्टेट्स में डिवाइड़ था किसी को अलग देश बनाना था तो किसी को पाकिस्तान के साथ जाना था जरा सोचो अगर आज हमारे देश के बीचों बीच पाकिस्तान का जंडा फेराय जा रहा होता तो पर अपना बन्दा भी सक्त था देश को युनाइट करके ही माना वो अरे छोड़िये भाई सरदार ने हमें एक किया हमने उन्हें क्या दिया? अब तक तो नहीं दिया पर अब दे रहें दुनिया का सबसे उंचा स्टाचू स्टाचू आफ यूनिटी स्टाचू आफ यूनिटी गुजरात में बनी विश्व की सबसे उंची प्रतिमा की नीव रखी थी नरेंद्र मोदी जी ने 31 अक्तूबर 2013 हमें और इसका लोकारपन होगा 31 अक्तूबर 2018 को सरदार सरोवल डैम गुजरात से भारत का टूरिजम बढ़ेगा देश और दुनिया में भारत की शान बढ़ेगी और हमारे महान सरदार आने वाली पीडियों को ऐसे ही प्रेरित करते रहेंगे स्टाचू आफ यूनिटी अखंड भारत के प्रणेता को राष्ट्र की सर्वश्रेष्ट श्रद्धान जली